हेलो, हाय, नमस्ते। आप देख रहे हैं The Cinema Show और मैं हूं हर्षिता। चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला। आयरन फिस्ट और लव एंड मॉन्स्टर वाली ब्रिटिश स्टार Jessica Henwick ने Priyanka Chopra की तारीफ की है। दोनों ने द मैट्रिक्स 4 में साथ काम किया है। जेसिका ने प्रियंका के परफॉर्मेंस की तारीफ की। उन्होंने कहा कि प्रियंका एक प्रोफेशनल, टैलेंटेड और स्टाइलिश एक्टर हैं। लोगन, एक्समैन ओरिजिनल्स और द ग्रेटेस्ट शोमैन जैसी फिल्मों के एक्टर Hugh Jackman की COVID-19 रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उन्होंने twitter पर वीडियो शेयर करके इसकी जानकारी दी। Bachpan Ka Pyaar गाकर वायरल हुए बच्चे सहदेव दिरदो का एक्सीडेंट हो गया है। 28 दिसंबर को हुए रोड एक्सीडेंट में उन्हें गंभीर चोटें आई हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, रैपर बादशाह और सहदेव के फैंस ने जल्द रिकवरी की कामना की है। बादशाह ने कहा है कि वो सहदेव के घर वालों के टच में हैं। ओमिक्रॉन और कोरोना के बढ़ते केस को देखते हुए दिल्ली के सभी सिनेमाघरों को बंद कर दिया गया है। दिल्ली सरकार ने ग्रेडेड रिस्पांस अलर्ट सिस्टम लागू करते हुए येलो अलर्ट जारी किया है, जिसमें स्कूल, कॉलेज, सिनेमाघर सभी बंद कर दिए गए हैं। COVID-19 के बढ़ते केसेस की वजह से Shahid Kapoor और मृणाल ठाकुर की फिल्म Jersey को पोस्टपोन कर दिया गया है। पहले ये फिल्म 31 दिसंबर को रिलीज होनी थी, मगर अब खबर है कि कोरोना के कारण इसे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया जा सकता है। शाहिद की Jersey के बाद Akshay Kumar की बिग बजट फिल्म Prithviraaj की रिलीज डेट को पोस्टपोन करने की बातें सामने आ रही हैं। अटकलें हैं कि मेकर्स Prithviraaj के ट्रेलर रिलीज को पोस्टपोन कर सकते हैं। Karan Johar के प्रोडक्शन की फिल्म Liger का फर्स्ट टीजर आज रिलीज हो गया है। इसमें बताया गया है कि फिल्म का फर्स्ट लुक 31 दिसंबर को सुबह 10 बजे रिलीज किया जाएगा। इस पैन इंडिया मूवी में Vijay Deverakonda और अनन्या पांडे लीड रोल में हैं। सुपरस्टार Rajinikanth ने Ranveer Singh की फिल्म 83 की खूब तारीफ की है। उन्होंने twitter पर पूरी टीम को इतनी बेहतरीन फिल्म बनाने के लिए बधाई दी है। Karan Johar ने industry में आने वाले न्यूकमर एक्टर्स पर हाल ही में टिप्पणी की है। फिल्म कंपेनियन को दिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि आजकल जो न्यूकमर्स industry में आ रहे हैं उन्हें पहले खुद को बॉलीवुड में प्रूव करने की कोशिश करनी चाहिए, मगर वो 20 से 30 करोड़ फीस ही मांग लेते हैं, वो भी बिना किसी वजह के। बस उसी वक्त आपको उन्हें उनका रिपोर्ट कार्ड दिखाने की जरूरत पड़ जाती है। दंगल फेम एक्ट्रेस Sanya Malhotra ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में बताया है कि उन्होंने फिल्म मीनाक्षी सुंदरेश्वरम के सेट से साड़ी चुराई थी, जिसमें से एक वो अपने दोस्त की शादी में भी पहन चुकी हैं। सान्या ने कहा कि मीनाक्षी के रोल के लिए सजना संवरना उन्हें बहुत पसंद था, क्योंकि उसके आउटफिट्स बहुत अच्छे थे। जूनियर एनटीआर, रामचरण और Alia Bhatt ने अपनी फिल्म RRR का प्रमोशन The Kapil Sharma Show पर किया है। उनके साथ फिल्म के डायरेक्टर राजामौली भी थे। इस एपिसोड का टीजर आया है। इस एपिसोड में कपिल आलिया से कहते हैं कि फिल्म को साइन करने से पहले उन्होंने स्क्रिप्ट सुनी भी थी या सिर्फ आर शब्द सुनकर ही साइन कर दिया। रामचरण और राजामौली से भी कपिल खूब हंसी मजाक करते दिखाई देते हैं।
यह एपिसोड शनिवार और रविवार को टेलीकास्ट किया जाएगा। Sara Ali Khan, Akshay Kumar और Dhanush की फिल्म Atrangi Re 24 दिसंबर को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आई थी, मगर रिलीज के पांच दिन बाद कुछ लोग ऑनलाइन विरोध कर रहे हैं। twitter पर सुबह से बॉयकॉट Atrangi Re ट्रेंड कर रहा है। बॉयकॉट की बात करने वालों का कहना है कि फिल्म में लव जिहाद का एंगल दिखाया गया है, क्योंकि इसमें सारा के कैरेक्टर रिंकू को कथित रूप से जादूगर सज्जाद अली से प्यार हो जाता है। वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इसमें हिंदू धर्म को लेकर बोले गए कुछ डायलॉग्स उनकी आस्था को ठेस पहुंचाते हैं, वे इसी का विरोध कर रहे हैं। खैर, ये फिल्म कैसी है ये जानने के लिए हमारे नए यूट्यूब चैनल Lallantop सिनेमा पर आप इसका रिव्यू देख सकते हैं। रणवीर के TV show the big picture में जल्द ही गोविंदा बतौर गेस्ट आने वाले हैं। इसका नया प्रोमो रिलीज किया गया है। इस वीडियो में रणवीर गोविंदा के साथ नाचते और मस्ती करते दिख रहे हैं। गोविंदा ने जैसे ही सेट पर एंट्री मारी तो रणवीर उन्हें दंडवत प्रणाम करते भी दिखाई दे रहे हैं। इस एपिसोड को न्यू ईयर पर टेलीकास्ट किया जाएगा। कल के एपिसोड में हमने रिपोर्ट किया था कि Asim Riaz का एक ट्वीट खूब वायरल हो रहा था। लोगों ने उनके इस ट्वीट को Shehnaaz Gill पर कसा गया एक तंज समझ लिया था। आसिम ने ट्वीट किया था, अभी कुछ डांसिंग क्लिप्स देखे, सच में लोग इतनी जल्दी अपनों को भूलकर आगे बढ़ जाते हैं, क्या बात। आसिम ने अब इस पर सफाई दी है। इंस्टा पर स्टोरी शेयर करते हुए आसिम ने बताया कि वो पोस्ट शहनाज के लिए नहीं था, बल्कि उनके कुछ दूसरे दोस्तों के लिए था जो गोवा में पार्टी कर रहे थे। Ranveer Singh का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो पूर्व क्रिकेटर श्रीकांत के साथ स्टेज पर डांस करते और उन्हें डांस सिखाते दिख रहे हैं। दोनों ही हार्डी संधू के गाने बिजली बिजली पर नाच रहे हैं। इस फन वीडियो को श्रीकांत ने अपने twitter अकाउंट पर शेयर किया है। फिल्म मेकर सुभाष घई ने industry को कई कमाल की फिल्में दी हैं। दिलीप कुमार की फिल्म विधाता, सौदागर और कर्मा को भी सुभाष घई ने ही डायरेक्ट किया था। ऐसी खबर है कि वो दिलीप कुमार की बायोपिक बना सकते हैं, जिसकी स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है, बट अभी इसे लेकर कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है। आर्यन को बेल मिलने के बाद Shah Rukh Khan ने काम फिर से शुरू कर दिया है। हाल ही में उन्हें पठान के सेट पर देखा गया था। अब रिपोर्ट्स हैं कि जल्द ही वो एक कमर्शियल एड के लिए शूट करेंगे, जिसे आर बाल्की डायरेक्ट करने जा रहे हैं। इसकी शूटिंग बांद्रा के महबूब स्टूडियो में होगी। अहान शेट्टी और तारा सुतारिया की फिल्म तड़प कुछ ही दिनों पहले रिलीज हुई है, जिसे साजिद नाडियाडवाला ने प्रोड्यूस किया है। खबर है कि साजिद ने अपनी अगली फिल्म के लिए भी अहान शेट्टी को ही साइन किया है। ये एक एक्शन फिल्म होने वाली है। फिलहाल इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है। तो ये थी आज की मुख्य खबरें। मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए The Lallantop. और हाँ, हमारे नए चैनल Lallantop सिनेमा को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।